सरकारी स्कूल में जिसे सरकार भी सीरियसली नहीं लेती थी जिस स्कूल को स्कूल का चपरासी तक सीरियसली ना लेता हो उस स्कूल में मेरी सास ने कभी बिन बताय छुटी नहीं ली कभी देर से नहीं पहुंची एक दिन अपनी सास को मैंने बताया कि मेरे स्कूल में ओम प्रकास मास्टर कई बार नहीं आते थे तो कोई आक्शन नहीं दिया जाता था फिर आप प्राइमरी स्कूल के बच्चों की पढ़ाई को इतनी गंप्रीता से क्यों लेती है एक आत दफा देर हो जाए तो कौन सा पहार तूट पड़ेगा वैसे भी सरकारी इसकूल में कौन सी पढ़ाई होती है जो इतनी माथा पच्ची की जाए मेरी सास ने मेरे सवाल का जवाब देने से पहले मुझसे सवाल किया उन्होंने कहा कि बेटा ये बताओ कि उस ओम प्रकास मास्टर के बच्चे अब क्या करते है मैंने दिमाग पर बहुत जोड डाला फिर मैंने बताया कि उनके बच्चे क्या कर रहे हैं ये तो नहीं पता जैकर उनकी बड़ी बेटी दसवी तक ही पढ़ाई कर पाई थी फिर उसकी पढ़ाई छूट गई बेटा भी ठीक से नहीं पढ़ पाया तो छोटा मोटा कोई काम उसने पकड़ लिया मेरी सास ने कहा उन सभी मास्टरों को याद करो जिन्हों ने अपने काम को इमानदारी से अंजाम नहीं दिया मेरा मतलब पढ़ाई में कोता ही बरती बच्चों को पढ़ाने के जगा स्वेटर बुनने या घर के काम करने में समय खर्च किया या ट्यूसेंट आधी पर अधिक ध्यान दिया मैंने फिर दिमाग पर जोड डाला पंडित मास्टर जी की याद आई संस्क्रित पढ़ाते थे पढ़ाते क्या थे बाते मनाते थे बच्चों से कद्दू, पपीता, केला बता और उपहार लेकर कौपी में नंबर दिया करते थे उस पंडित मास्टर की बेटी पता नहीं क्यों छटी के बाद ही स्कूल छोड़ गई थी बहुत बाद में पड़ा चला कि उसकी शादी हो गई थी और पती ने उसे भी छोड़ गिया था फिर एक-एक कर मैंने बहुत से मास्टरों को याद किया उन मास्टरों को भी याद किया जो सच-मुच बहुत इमानदारी से पढ़ा दे थे जिन्होंने कभी बेवजह नागा नहीं किया याद आया गडित वाले पारस नासिंग मास्टर का बेटा तब इंजिनियर बनकर अमेरिका चला गया था जब अमेरिका का दर्वाजा सब के लिए नहीं खुला था हिंदी वाले उपेंदर राय के मास्टर की बेटी तो मेरी आखों के आगे ही डॉक्टर बनी थी मैं अपनी यादों में डूबा था मेरी सास ने मुझे टोका कहां खो गए बेटा जी मैंने अपनी सास से कहा कि मैं अपने मास्टरों को याद कर रहा हूँ मेरी सास ने कहा क्या याद किया यही कि ओम प्रकास मास्टर के बेटे ठीक से नहीं पड़ पाए संस्क्रित के मास्टर की बिटिया कभी यही याल था पारस नात सिंग और उपेंदर मास्टर की कहानी भी मैंने उन्हें सुनाई मेरी सास मुस्कुराई उन्हेंने कहा कि मैंने इसलिए आपको याद करने को कहा था जो मास्टर बच्चों के भुष्चे से खिलवार करता है दरसल किस्मत को उसके साथ खिलवार कर लेती है जिन बच्चों को स्कूल में पढ़ने के लिए भेजा जाता है या जो बच्चे स्कूल में सिर्फ पढ़ने के लिए आते हैं उन्हें इमानदारी से पढ़ना चाहिए जो लोग ये सोचते हैं कि कुछ भी करें तो काम चल जाएगा उनका अपना काम अटक जाता है अक्सर जियारत और शिक्षक के बच्चे ही नहीं पढ़ पाते मैंने एक भी दिन बच्चों के साथ बैमानी नहीं की मेरी सास ने कहा उन्होंने कहा कि देख लो मेरी दोनों बेटियां पढ़ाई में कैसी निकली मेरी दोनों बेटियां स्कूल कॉलिज में टॉप करती रहीं मतलब ये कि जैसे करम करोगे वैसा ही पल मिलेगा जो अपने काम को इमानदारी से अंजाम नहीं देते उनके साथ जिन्दगी कब बैमानी कर बैठती है पता भी नहीं चलता पता नहीं कहां कहां से ठंड में, गर्मी में, बरसात में बच्चे स्कूल पढ़ने के लिए आते हैं ज्यान के प्राप्ति के लिए आते हैं, माबाप के मुराद पूरी करने आते हैं उनके अंजान भविष्य से कभी खिलवाड नहीं करना चाहिए मेरी सास ने कहा कि बेटा जी आपके सवाल का जवाब इतना ही है काम वही सफल होता है जो पवितर भाव से संपूर्ण मनोयोक से किया जाता है मैं स्कूल समय पर जाती हूँ ताकि जो पैसा घर आए वो तन और मन दोनों को लगे अपनी सास की बात को सुनकर मुझे याद आया कि मेरे पिता जी भी मुझे से कहते थे कि पैसा कितना कमाया इससे ज्यादा महत्वपूने पैसा कैसे कमाया है यह जिन्दगी की छोटी छोटी बाते हैं लेकिन